नर्सिंग कॉलेज मामले कोले का चिक्सा शिक्षा मंत्री विश्वा सारंग ने कहा कि फरजी वाड़ा ना हो इसके लिए हमने तीन इस तरी प्रक्रिया सुनिश्चीत की है इस दरान उन्होंने कॉंग्रेस पर निशां सात्य विश्वा सारंग ने कहा कि गांधी परिवार को रिमोट से चलने वाला एक अध्यक्षी चाहिए था थारूर अगर राहूल गांधी और सुनिया गांधी की चमचा गिरी करते तो उन्हें इज्जत मिलती खडगे ने ये पहले ही कहा है कि अध्यक्ष बली का बकरा बनेगा बकरी को जब बली दी जाती है तो उसे पहले सजा जाता है उसी तरह खड़गे को गले में मारा डालकर उन्हें सजा जा जा रहा है थरूर जैसे इंटिलिजेंट आदमी इन सम्मिन नहीं पड़ता तो सही रहता जब कमलनाथ मुक्रमती थे तब उन्होंने आदिवासियों के तरफ ध्यान नहीं दिया उन्होंने नेता प्रतिपक्ष गोविन सिंग के बयान को लेकर कहा कि मैं उनको चुनोती देता हूँ कि वह विधायक का नाम बताएं नेता प्रतिपक्ष जी की कुंठा इस बात की है कि पूरी मीडिया को सुर्कियां कमलनाथ दिग्विये सिंग ले जाते हैं नेता प्रतिपक्ष बनने के बाद उनकी स्थिती कॉंग्रेस में बहुत खराब हुई है उनके बयान में न यथार्थ है न सत्य है शशी थरूर जी का बेसिक जो उनकी अप्रोच है उसमें गलती हो गई शशी थरूर जी दस जन्पत पर नाक रगड़ते तो उनको तवज़ो मिलती शशी थरूर जी राहूल गांधी और सोनिया गांधी की चमचागरी करते तो उन्हें कॉंग्रेस में इज़त मिलती खड़गे जी ने कही दिया कि जो रास्ट्री अध्यश बनेगा वो बली का बक्रा बनेगा और हमने देखा है कि जब बक्रे की बली दी जाती है तो उसको सजाया जाता है उसको माला पहनाई जाती है और उसके बाद उसको हलाल किया जाता है अब नहरू परिवार ने जब हलाल करने का मन खड़गे जी का बनाया है तो फिर थरूर जी को माला क्यों पहनाई जाएगी थरूर जी को समझना चाहिए कि ये फिक्सिंग है ये नहरू परिवार की फिक्सिंग है ये कोई चुनाओ नाओ नहीं हो रहा इस दोरान उन्होंने नर्सिंग कॉलेज मामले को लेकर कहा कि फर्जी वाड़ा ना हो इसको लेकर सरकार कटबद है हर तरीके से नर्सिंग कॉलेज का वेरिफिकेशन किया जाएगा आधार लिंकिंग, जियो टैग और एफिडेविट भी चेक की जाएगी लगातार मिन रही शिकायतों के बाद हमने ये फैसला लिया है कोई भी फर्जी कॉलेज को हम मध्यपदेश में जगए नहीं देंगे हाली में हमने कई कॉलेज की मानिता को भी समप्त कर दिया है नहीं केंदेगे मंत्री अमिश शाह के 16 अक्टूबर को भोपाल दौरे को लेकर कहा कि देश में मध्यपदेश पहला राज्य होगा जो हिंदी में मेडिकल की पढ़ाई शुरू करेगा मानि प्रधान मंति नहीं मोदी के नित्वत में राश्टी सिक्षा नीती में हुए अमुल चूल परिवर्तन के काड़ ही संभा हो पाया है मुख्य मंत्री जी की यह पहल पर हमने सफलता प्राप्त की है 16 अक्टूबर को फस्ट एयर की तीनों पुस्तों को भी मोचन केंदी के मंतिया मिर्शा करेंगे इसका फायदा हमारे हिंदी भासी शात्रों को मिलेगा देखिए हम सब का के लिए बहुत बड़ा दिन है 16 अक्टूबर को देश में मध्यपदेश पहला राज्य होगा जो हिंदी में अब मेडिकल की पढ़ाई की शुरुआत करेगा हमारे यशश्वी प्रधान मंत्री नरेद मोदी जी का आवहान था और राश्ट्री सिक्षा नीती में उन्होंने जो अमूल चूल परिवर्तन किया और लॉड मेकॉले की सिक्षा पद्धती जिसने हिंदुस्तान में सही माइने में गुलामी की मानसिक्ता को बढ़ावा देने का काम किया नरेद मोदी जी जब से देश के प्रधान मंत्री बने उन्होंने अमूल चूल परिवर्तन इस देश की हर विवस्था में किया और उसका बहुत बड़ा प्रमान हमें राश्ट्री है सिक्षा नीती में देखने को मिलता है इस देश के भविश्य और इस देश के आगे आने वाली पीडी को यदी सौव लंबी और देश प्रेमी बनाना है तो निश्वित रूप से सिक्षा पद्धती में अमूल चूल परिवर्तन होना ही चाहिए आप देख रहे हैं दखल नीव